हे गाईज आपका स्वाक इते मोट्रॉक टेन में आज फिर से कैसे आप लोग सबाज आज हम बात करने वाले हैं प्रीमियम हैच बैक्स में टाटा अल्ट्रोज और दुसी गाड़ियों के बारे में यहां पर हम बात करने वाले हैं कि आपको डीजल प्रीमियम हैच बैक गाड़ी खरीनी चाहिए या नहीं यह वीडियो डीटेल में देखिए अगर आप लेने वाले एक न्यू कार वरना आप मिस करें बहुत ही इंपोर्टेंट इंफरमेशन लेकिन उससे पहले मैं कहूंगा नीचे लाल बटन दिख रहा है सब्सक्राइब का जाके प्रेस कर दीजिए उसको और सलेट कर लीजिए all notifications वरना आप मिस करें काफी सारे exciting news, reviews, car comparison, bike comparison जो हम आप तक पहुंचाते हैं रोजाना वो भी केवल हिंदी में हैं तो शुरू करते हैं आज का session, let's go! दोस्तो इससे पहले कि मैं कोई details में जाओ, let's try and understand यह जो premium hatchback segment है, यह क्या गाड़िया आती है इसमें और इसमें diesel engines किस-किस में आता है आपको, so Tata Altros आती है, there's the Baleno, Maruti की Baleno है, Toyota Glanza है और Hyundai की i28 जो primarily यह segment को dominate करते है Maruti की जो diesel engines आती थी 1.3 वाली, वो Fiat से outsource होती थी, Fiat ने का कि जो BS4 engines थे 1.3 liter वाले, हम BS6 में नहीं बनाने वाले, तो इस वज़े से Maruti को diesel engine नहीं मिलने लगी, और साथ में Toyota Maruti से गाड़ी खरीती थी, Glanza, तो इस वज़े से उनको भी diesel engine नहीं मिलता है, और Hyundai के case में क्या I-20 जो petrol और diesel में आती थी, जो diesel 1.4 था, वो केवल BS4 में था, BS6 में वो नहीं आया है, because of these three reasons, अगर आपको diesel गाड़ी चाहिए in premium hatchback segment, तो आपके पास cable, altros एक choice बचती है, उसके अलावा कुछ नहीं है, लेकिन, let's try and understand one very simple fact, कि ये premium hatchback क्या होता है, तो premium hatchbacks अगर आप देखे तो ये primarily बड़ी रहती है in length, इनमें आपको ज्यादा features मिलते हैं, features का क्या मिलते हैं, 16 इंच के wheels हो गए, cruise control हो गया, automatic headlands, train sensing wipers, touchscreen system, reverse parking camera, Android Auto Apple CarPlay, rear AC vents, काफी सारे features मिलते हैं जो आपको छोटी hatchbacks में नहीं मिलते हैं, साथ में जो premium hatchback रहती हैं, उसमें second row में ज्यादा space रहता ह है, space, comfort, और साथ में boot space भी बढ़ा रहता है, like you know, the normal hatchbacks get smaller boots, यह जो गाड़ी है, इसमें boot भी बढ़ा रहता है, यानि की पुरी family कहीं road trip पे भी जाए, तो उनके लिए comfortable है, और सब बोले, अरे इसमें अच्छी बड़ी गाड़ी खरीती, तो वो premium hatchback बन जाती है, अब सवाल यह उड़ता है कि डीजल में आपको गाड़ी लेनी चाहिए, क्योंकि एक ही company बेच रही है, तो क्या आपको लेना चाहिए, या वाकई में कुछ और लेना चाहिए, तो इसके लिए मैंने पांच ऐसी वज़ये short list की है, जिस वज़ये से आपको डीजल premium hatchback consider करनी चाहिए, उनमें से पहला point जो है, इस COVID-19, अब COVID-19 का आपकी engine से कोई connection नहीं है, पर एक connect आता है, वो यह कि आज जब आप बहार जाएंगे, सबजी लेने, office, anywhere, आप पहले क्या करते थे, ओला, Uber, Auto, Taxi, अब वो नहीं करेंगे, आप avoid करेंगे उसको, इसका मतलब यह कि आज अगर आप अपनी गाड़ी में जाना जादा prefer करेंगे, और इस वज़े से आपका जो driving है, वो 15% approximately बढ़ जाएगा in your daily running, जो आपका running cost को increase कर देगा, इसका मतलब यह है कि diesel will come out to be a better option अगर आपकी driving already काफी अच्छी है तो, second important point is performance, अब देखें, डीजल गाड़ी में जादा बेट पेट्रोल इंजन का performance अच्छा है, it's not bad or it's not like, नहीं मजा है, it's good, पर डीजल इंजन का performance जादा बेटर रहता है, क्योंकि उनका torque is more, अब देखें, फिलाल गाड़ी का बिक्री आलटर, let's look at that simple example, उच में आपको 200 Nm का torque मिलता है, जो 1500 RPM से 3000 RPM के बीच में, यानि कि आपका ज driving range है, उस बीच पे आपको पीक टॉक मिलता है, जिस विजसे अगर आपकी गाड़ी में पांच लोग बैटके रोड ट्रिप पे जा रहे हैं, और अगर आपको ओर टिक करना ही, आपको थोड़ा भी तेज निकालना ही गाड़ी, तो आपको जादा आसान होएगा इन डीजल करता हूँ, मेबी आपके लिए माइलेच जादा इंपॉर्टेंट है, तो माइलेच शुड भी है, डीजल गाड़ियों का वैसे भी माइलेच जादा रहता है जिना पेट्रोल का, आल्ट्रॉस का अरे नमबर देख लो, 25.11 किलोमीटर का अवरेज मिलता है, अश पर अरे आ ठीक है, अब यह वही इंजन है जो आपको आती है, अल्यडी ओन नेक्स ओन, आप में से काफी लोगों के पास नेक्स ओन डीजल रही है, काफी सब्सक्राइबर ने भी यह क्लियली बता है कि उनको 22 से 28 का अवर जाए, यह मेरा मानना नहीं है, I mean I feel it's too good to be a true number, but it is true, यह भ पासिबली तो उनको 28 तक का मालेज मिलता है, एक काम करता हूँ ना, लिंक छोड़ देता हूँ, आपको सारे डीटेल्स वाह मिल जाएंगे, नेक्स ओन लॉंग टर्म रिपोर्ट से हमारी, दो साल तक किया है, हमने 56,000 किलोमीटर्स तक, 56,000, और उसमें लोगों से भी बात है हमारे गर पे, और हमारा जो मेंटेनेंस कॉस्ट है, जब मैंने पेट्रोल से कंपेर किया, 19 बिस का फरक है, ज्यादा अंतर है ही नहीं, और उपर से अभी जो BS6 इंजिन आती है, वो वही टेक्नोलोजी है, जो यॉरप और US में यूस होती है, इसका मतलब ये कि उनकी टे महिंगी गाड़ी ले रहा हूं है, रीसेल अच्छा मिलेगा कि नहीं, पता चले मैं फस गया लेके गाड़ी कोई ले नहीं रहा है, तो रीसेल आपको ज्यादा हमेशा मिलता है, used car market में, for diesel over petrol, ये हमेशा का है, plus क्योंकि ये एक ही गाड़ी रहेगी market में बेचने को in terms of options, तो आपको रही सेल जादा मिलेगा, I'll give you two stories here, जो आपको clearly analyze करेंगे, किस तरीके से आपको रही सेल बेटर मिलेगा, तो पहली स्टोरी लेते हैं, of Innova, that's a simple example, जहां पर मैं बताना चाहता हूं, कि Innova, जब market में आई थी 2006 में, उसका top end, on road, लगबग साढ़े ग्यारा बारा रुपे तक आता था, whereas, 2016, last model, क्रेस्टा नहीं, Innova की बात करो, 2015-16 में जब उसका last model था, वो 18-19 के बीच में उसका top model की price थी, ठीक है, अब बहुत जादा अंतरनी आगे features में, थोड़े एक-दो features है, touch screen रच की नेक दो चीज़े एक्षा दी गई थी उस ताइम पे, और 10 साल बाद अपनी गाड़ी बेच आता मार्केट में, उसको 8-9 रुपे मिल रहते हैं, क्यों? क्योंकि sellers थे ही नहीं मार्केट में और बायस बहुत जादा है, that's a game of demand versus supply, correct, तो अब demand है, supply नहीं है, तो price तो बढ़ेगा, तो the same thing goes with the altros, यहाँ पे altros जब आप मार्केट में बेचने जाओगे diesel, आपको ज्यादा price मिलेगी than the other petrol versions, तो इस वज़े से आपने जो spend किये extra, उसमें आपको काफी हता रिटर्न मिल जाएगा, let me add one more story to this, आज जो engine अवेलिबल है, let's go back to 2019, BS4 था, petrol डीजल में लगबग 1,10,000 का फरक समझ के, आबरिज परकेट है, यहाँ से BS6 है, तो देड़ लग का difference आ गया, अभी देड़ लग का difference है, and BS6 phase 1, listen to me what I am saying clearly, BS6 phase 1, जब phase 2 आएगा, तब diesel और petrol का gap और बढ़ जाएगा, okay, now because of this increase in gap, जो cost है, वो भी बढ़ जाएगा, यानि कि आपकी गाड़ी अगर अच एक्स रुपीज में हाती है, तब X प्लस Y में हैगी, यानि कि उसकी जब resale देखो गए आप, तो और बेटर हैगी, so in short मैं आपको यह कहना चाहरा हूँ, कि Altros Diesel, क्योंकि वो एकलौती diesel market में available रहेगी, उसका resale ज्यादा रहेगा, than most of the cars in the market, in that price point, तो देखिए, Innova का भी स्टोरी हो ही है, कि कभी आपने सुना है, कि 10 साल बाद बेजी, बेचो तो चलो, 6-7 लाग मिल जाते हैं, पर आपने 10 साल बाद बेची almost गाड़ी, और आपको, you know, you've lost 4 lakh rupees, which is nothing, man, technically nothing, वो कीमत पे अगर आप, you know, आप दुरसी कोई गाड़ी देखते, जिसका supply बहुता, demand नहीं था, तो उसमें तो आपको resale कुछ भी आप शायद कच्छरे के भाव में भेज जो, पर यहाँ पर, because the product has demand, it gets good resale, और क्योंकि diesel, गाड़ीों की numbers कम हो गए, जैसे मैं आपको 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 प्रीमियम डीजल हैं, उसका जवाब है, जवाब है, तो उसका जवाब है, जवाब है, अब मुद्द की बात से it to the point, Altros, does it make the cut or no, मतलब दुसरी गाड़ी cut मारती है, मान लिया, समझो, क्या Altros, make it, make it true, so, let's cover the points there, पहला point है, प्लाटफॉर्म इस गाड़ी का, इस गाड़ी को मिलता है, अल्फा प्लाटफॉर्म, जो बेसिकली ज्यादा लाइटर है, और यह new generation है, इस गाड़ी, बेसि global endcap, यह मैं नहीं कहरा हूँ, यह global endcap कहता है कि यह safe twist, hatchback है, इंडिया में, तो in terms of safety, आपको tension ही नहीं है, दो airbags है, ABS plus EBD जैसे features है, और साथ में इसकी जो driving dynamics है, वो भी इसको support करती है, तो जब मैं performance की बात कर दूँ, already diesel performance की मैं बात कर चुका हूँ, with Altros example only, कि इसका performance काफी अच्छा है, चलाने में must है, और जब हमने इस गाड़ी को चलाया भी था, back in the day, December 2019 में, तब हमने clearly का था कि इसका diesel engine का performance बहुत अच्छा है, ride quality अच्छी है, suspension यानि कि Uber खाबर रस्तों पर चला तो कुछ जादा फील नहीं होता है, और handling भी बहुत अच्छी, यानि कि जो enthusiast है, उनके लिए ये एक अच्छी choice बन जाती है, अगर उनको handling का शौक है, high speed पर चलाने की stability देखना है, तो वो सब चीज है, third important point is space, premium hatchback ले रहे हो, तो space तो मंगता है boss, correct, तो second row space इस गाड़ी में अच्छा है, अब यहाँ पर मैं space को तीम parts में divide गता हूँ, एक physical space, यानि कि headroom, nearroom हो सब, second होता है seat का comfort, यानि कि seat पर cushioning अच्छा हो, माली जा मैंने आपको गाड़ी में space दे दी, पर मैंने आपको लखड़े का bench दे अंदर तो आपके लिए वो seat comfortable नहीं रहेगी, तो seat का cushioning है, grip है, recline है, वो काफी अच्छा है, and third and the final most important point is suspension, अगर आपकी गाड़ी म बहुत stiff है, या soft है जादा, तो आप comfortably बैठ ही नहीं सकते हो, तो ये तीनों elements, altros आपके लिए cover करती है, और ये space area में काफी perfect है, last and final point is features, features क्या आते हैं altros में, 16 inch के wheels, rear AC vents, flat floor, यानि कि तीन लोग पीछे बैठ सकते हैं, आराम से, जो वना बीच में जो passenger बैठते हैं, उसको वो पैर थोड़ा ऐसा ऊचा करके बैठना बढ़ता है, यहाँ पे वो story नहीं है, flat floor है, आपको cruise control है, automatic headlamps है, rain sensing wipers है, you get ambient lighting in the car, आपको 7 inch का touchscreen system है, 7 inch का instrument cluster भी digital दिया हुआ है, तो आपके पस ऐसे features बहुत सारे हैं गाडी में, जो इससे काफी unique and standout करते हैं, अगर आप यह दुसरे direction में देख रहे हैं, तो आपको उसके लिए भी indicator है, so features आपको altros में बहुत सारे मिलते हैं, in the segment itself, जो इससे काफी better बना देते हैं, अब देखिए जब हमने December में एक short comparison किया था, altros versus glanza, balinoe या glanza जो भी आप कहलो, versus the i20, वहाँ पर हमने clearly कहा था, कि altros एक ज्या बची आने कि आप best choice ही खरीद होगे, आपके पास कोई और option नहीं है market में खरीदने को, और यह ultimate choice है, तो यह हमारा एक quick video on diesel premium hatchbacks, अगर आपको पसंद आया है, I mean, इतना देखा है, thumbs up तो बनता है, मैं नहीं पूछा हो पसंद आने, इतना देखा है, आपको information चाहिए, please give it a big thumbs up, और कुछ भी सवालो, please, comments में पूछ लोन के जवाब में आप तक जल से जल पहुंचाऊंगा और हाँ, नीचे, red बटन दबाईए, subscribe और साथ में notifications, all select कीजे, वन्ना आप मिस करें, काफी सारे exciting news, reviews, car comparison by comparison, जोग आप तक पहुंचाते, रोजाना, वो भी cable, Hindi में, so that's all we have for today Take care guys, love you all, see you soon